नमस्कार किसान साथियों, यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हो ये सरसों की फसल अब फूल बन चुका है। इसमें मैंने आपको इस फसल की कई सारी वीडियो समय-समय पर देता रहा हूँ और बहुत सारे किसान साथी इस फसल के अनुसार ही अपनी फसल को कर भी रहे थे। तो कुछ किसान साथियों की यहाँ पर क्वेरी थी कि अगर जैसे हमारे खेत में फूल बन रहा है इस टाइप से और फूल बनते समय अभी फलियाँ छिटकने लगी हैं, छोटी-छोटी फलियाँ जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये फलियाँ अगर छिटक रही हैं तो इस अवस्था में हमें ऐसा कौन सा खाद या ऐसा कौन सा पोषक तत्व लगाना चाहिए जिससे कि अभी जैसे ये मौसम खराब हो रहा है, ये मौसम खराब होने की अवस्था में भी हमारे पौधे पर फलियाँ ठीक से बन सकें। ये बड़ा विशेष और अगर कहें तो महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि इस अवस्था में एक तो फूल बन रहा है और फूल बनते समय अगर ठंड ज़्यादा रही तो ये जो फलियां बन रही हैं छोटी-छोटी, ये फलियां छिटक के टूट जाएंगी और फंगस इन फलियों को अच्छे से नहीं बनने देगी। ये हमारे सामने एक चुनौती भी है और इसको हमें समय के अनुसार परख कर और इसमें सही दवा का उपयोग करना ही होगा, ये हमारे लिए मजबूरी भी है। अब यहाँ पर कुछ किसान साथी तो इसकी दवा पूछना चाहते हैं कि हमें फूल के ज़्यादा से ज़्यादा फलियां सर्दी में भी बने और दाना हमारा मोटा बने, फलियां भी मोटी बने, उसके लिए कौन सी दवाओं का उपयोग करना चाहिए। एक पॉइंट तो ये है। दूसरा विशेष पॉइंट ये है कि कुछ किसान साथी कहते हैं कि हमारी सरसों में फुटाव तो बहुत आ रहा है, जैसा कि इस पौधे में आप देख पा रहे हो, इस पौधे के अंदर फुटाव बहुत है, लेकिन फुटाव के साथ में भी हमें कुछ चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। जैसे कि ये पौधा है और इस तने में जब फुटाव आया है, ये शाखा पूरी फुटाव के कारण यहाँ तक बढ़ा, बढ़वार तो इसकी काफ़ी हो गई है। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ देखनी है कि इस शाखा के अंदर ये जो फूल बन रहा है, क्या ये फूल बन रहा है या नहीं बन रहा है। अगर ये फूल नहीं बन पाता है तो फिर हमारी शाखाओं के फुटाव का कोई विशेष महत्व तो नहीं रह जाता। यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हो, इस शाखा के अंदर जितनी भी पत्तियां हैं उन सभी पत्तियों में फूल बन रहा है। यहाँ पर जैसा आप देख रहे हो, ये फूल यहाँ तक भी फूल छिटक रहा है, इसमें छिटक रहा है, ये छिटक रहा है और इन शाखाओं में भी छोटी-छोटी जो शाखाएं हैं इनमें भी फूल बन रहा है। मतलब यहाँ पर भी फलियां बनने की पूरी गुंजाइश है। अब एक तो हमें इन फूलों को फलियों में कन्वर्ट करने का यहाँ पर प्रेशर रहता है, दूसरा ये कि इन शाखाओं के अंदर फुटाव लाना बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, ये यहाँ पर फुटाव बन रहा है, तो छोटा सा भी अगर फुटाव है तो उसके अंदर फूल बन रहा है और यहाँ इन शाखाओं में भी फूल बन रहा है। तो अगर इस फुटाव पर फूल नहीं आता है तो इस शाखा का कोई महत्व यहाँ पर नहीं रह जाता। अब एक तो सबसे बढ़िया पॉइंट क्या है कि यहाँ पर शाखाओं में फूल छिटक रहा है। दूसरी विशेष बात यह है कि जो फूल बन रहा है, ये फूल अब हमारा फलियों में कन्वर्ट होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पर फलियाँ देख पा रहे हो। अगर इन फलियों में फूल हमारा कन्वर्ट नहीं होता है तो ये भी हमारे उत्पादन को कम करने में बहुत यहाँ पर बड़ा रोल निभाएगा। तो इसलिए ज़रूरी है कि फूल की फलियाँ भी बने। साथियों, यहाँ पर अभी जैसे मौसम बिगड़ा है पिछले दो से तीन दिनों से, बहुत ज़्यादा कोहरा भी देखने को मिल रहा है और बहुत ज़्यादा सर्दी ठंड भी है। तो इन इस अवस्था में इस फूल को बचाने के लिए हमें एक काम यहाँ पर करना होगा। पोटास एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हो। यहाँ पर आपको जीरो जीरो पचास वाली पोटास लेनी होगी। जीरो जीरो पचास वाली पोटास लेकर उसके अंदर 100 से 120 ग्राम, ठीक है, 20 परसेंट वाला बोरोन मिक्स कर लोगे और मिक्स करने के बाद में लगभग 100 से 110 लीटर पानी के साथ मिला के आप स्प्रे करोगे। तो पूरे पौधे पर जब आप स्प्रे करोगे तो इस पौधे के अंदर जितनी भी ये शाखाएं बन रही हैं, ये शाखाएं फूल जो है वो फलियों में कन्वर्ट होने लगेगा और फूल खिलेगा अच्छा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस फूल में अब यहाँ परागण की ज़रूरत है और परागण को पूरा करने के लिए बोरोन सबसे बढ़िया प्रोडक्ट है। तो जब पोटास के अंदर बोरोन आप मिला के लगाओगे तो यहाँ पर परागण एक तो ज़्यादा अच्छा होगा और जो फलियाँ हैं उन फलियों की संख्या भी यहाँ रेगुलर बढ़ती रहेगी। और दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो पूरा पौधा है उस पौधे में जब कोहरा पड़ता है तो कोहरे से फंगस जल्दी से अट्रैक्ट होती है। अब इस अवस्था में हम पौधे को कोहरे से या ज़्यादा ठंड से कैसे बचाएंगे? तो देखिए, ज़्यादा ठंड से बचाने के लिए पोटास जो कि जीरो जीरो पचास वाली है वो एक बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर रोल निभाती है। कैसे कि पौधे के अंदर बहुत ज़्यादा ठंड और बहुत ज़्यादा गर्मी का जो मौसम होता है उसे सहन करने की क्षमता पोटास पौधे को दे देता है। तो यहाँ पर पौधे को वो क्षमता मिलने के कारण बहुत ज़्यादा ठंड नुकसान नहीं पहुँचा पाती और हमारा ज़्यादा से ज़्यादा जो फूल बना हुआ है, जैसे कि यहाँ पर ये फूल बन रहा है, तो ये फूल भी हमारी फलियों में कन्वर्ट होने लगेगा और जो ट्यूमर है ये फूल में कन्वर्ट होगा। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे देखने को मिलेंगे, फलियां मोटी बनेंगी और शाखाओं में ज़्यादा से ज़्यादा फलियां छिट छिटकेंगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो, जो भी छोटी से छोटी शाखा है उसके अंदर भी यहाँ पर फूल का ट्यूमर बन रहा है। तो ये ट्यूमर फूल में कन्वर्ट होगा, जिससे कि परागण ज़्यादा होने के कारण आपकी फलियां भी ज़्यादा से ज़्यादा छिटकेंगी। साथियों, इस अवस्था में अगर आप जीरो जीरो पचास एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और बोरोन यहाँ पर सौ ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लगाते हैं तो ये आपके लिए ज़बरदस्त फ़ायदेमंद रहेगा।
यहाँ पर बहुत सारे किसान साथी पूछना चाहते हैं कि हम खाद के साथ में मिलाकर क्या लगा सकते हैं। तो देखिए, एक तो डोज होगी स्प्रे के माध्यम से देने के लिए, दूसरी डोज मैं आपको खाद के साथ में मिलाकर लगाने के लिए बता रहा हूँ कि यहाँ पर सल्फर आप लगभग 2 से 3 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से डब्ल्यू डी जी 80 से 90% वाली ले लेंगे और लगभग 30 से 35 किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से यूरिया खाद लेके उसे मिक्स कर लें अच्छे से और मिक्स करके बुरकाव आप कर सकते हो। यहाँ पर आप उसके साथ में कार्बेंडाजिम 12% और मैनकोजेब 63% लगभग 500 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से उसी खाद के साथ में मिक्स करके बुरकाव अगर कर दोगे तो ये आपके पौधे को फंगस से भी बचाने का काम करेगा। दूसरा, यहाँ पर सल्फर जब आप दोगे तो ये जो तना है आपका, ये तना पूरे अपने पोषक तत्वों को फली के अंदर और दाने के अंदर ट्रांसफ़र करने का काम करता है। यहाँ पोटास भी बहुत अच्छा काम करता है ट्रांसफ़र करने का। तो जो पौधे के अंदर ये हरियाली है, ये जितनी भी एनर्जी की हमारे दाने को ज़रूरत होगी वो सभी ट्रांसफ़र हो जाएगी और ट्रांसफ़र होने के बाद दाने का भराव ज़्यादा अच्छा होगा, तेल कंटेंट ज़्यादा निकलेगा और यहाँ पर हमारा उत्पादन भी ज़्यादा होगा। साथियों, इस टाइप से आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। आशा करता हूँ आप मेरी बात समझ पाए होंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा किसान साथियों तक पहुंचे तो उन किसान साथियों को इसे शेयर ज़रूर कर दें, क्योंकि अब मौसम बहुत ज़्यादा बिगड़ रहा है, तो इस अवस्था में हमें ज़्यादा से ज़्यादा खाद लगाकर अपनी फसल को सेफ बचाना होगा। साथियों, आशा करता हूँ आप मेरी बात समझ पाए होंगे। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार किसान साथियों।